इक्कीस या बारह, इक्कीस या बारह, इक्कीस या बारह, इक्कीस या बारह, इक्कीस या बारह। अरे क्या आप सोच रहे हैं कि मैं ब्लैक कर रहा हूँ? नहीं नहीं, मैं ब्लैक नहीं कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ इक्कीस या बारह। अरे इक्कीस यानी कि सैमसंग S21 जो कि अभी अभी लॉन्च हुआ है, और बारह यानी कि अपना iPhone 12। तो क्या लें, सैमसंग S21 लें या iPhone 12 लें? ये बात जो है लोगों के मन में बहुत सारे सवाल पैदा कर रही है। तो आज का जो video है आप एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि इस video में हम लोग कंपेयर करने वाले हैं S21 को iPhone 12 के साथ और जानेंगे कि कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए। इस video को लाइक नहीं किया है तो अभी के अभी लाइक करो, यहाँ पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर आप जानना चाहते हैं ऐसे वाले अपडेट्स और सीखना चाहते हैं ट्रिक्स और टिप्स तो ज्वाइन करिए मेरे Instagr स्क्वाड को। मेरा Instagr आईडी है iMDY Pro। स्वागत है आप सबका iMDY Pro YouTube channel पे। तो सबसे पहले बात करते हैं प्राइसिंग के बारे में। samsung galaxy S21 का जो स्टार्टिंग प्राइस है वो है sixty nine thousand nine ninety nine और जो iPhone 12 का स्टार्टिंग प्राइस है वो है 79,900। तो कुल मिला के बात यह है कि अगर आप दोनों में से कोई भी फ़ोन लेते हैं तो आपको एक किडनी तो ज़रूर बेचनी पड़ेगी। आगे देखते हैं। तो यहीं पे आप देख सकते हैं कि जो स्टार्टिंग प्राइस है वहीं पे टेन थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस है। आगे हम देखेंगे इस video में कि क्या ये प्राइस डिफरेंस बहुत ज़्यादा है और कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए और कौन सा फ़ोन features के हिसाब से उस प्राइस को जस्टिफाई करता है। स्टार्टिंग प्राइस की बात कर ली है तो अब बात करते हैं स्टोरेज के बारे में। samsung galaxy S21 आता है दो स्टोरेज ऑप्शंस में, एक है वन ट्वेंटी एट जी बी और दूसरा है two fifty six G B. One twenty eight G B की प्राइसिंग मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, वो है लगभग सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़, और जो टू फिफ्टी सिक्स जी बी का मॉडल है वो आता है सेवेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ में। वहीं अगर हम बात करें iPhone 12 की, तो iPhone 12 में हमें तीन स्टोरेज मॉडल्स मिलते हैं। एक है सिक्सटी फोर जी बी जिसकी स्टार्टिंग प्राइस है सेवेंटी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, दूसरा है वन ट्वेंटी एट जी बी जिसकी स्टार्टिंग प्राइस है eighty four thousand nine hundred rupees, और टू फिफ्टी सिक्स जी बी जिसकी प्राइसिंग है ninety four thousand nine hundred rupees. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो प्राइसिंग डिफरेंस है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है जैसे हम हायर स्टोरेज वाले ऑप्शंस में जाते हैं। लेकिन जिन लोगों को ज़्यादा स्टोरेज चाहिए उनके लिए iPhone 12 मेरे हिसाब से बेटर चॉइस होगा, क्योंकि S21 के सीरीज़ में सैमसंग ने माइक्रो एस डी स्लॉट को निकाल दिया है, यानी कि आपको नहीं मिल रहा है एक्सपांडेबल स्टोरेज। अब बात करते हैं एक ऐसे पॉइंट के बारे में जो फ्लैगशिप फ़ोन्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और वो है बिल्ड क्वालिटी। सैमसंग के हर गैलेक्सी फ़ोन की तरह गैलेक्सी S21 भी बना है प्लास्टिक से, जिसे सैमसंग ग्लास्टिक कहता है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं कि गोरिल्ला ग्लास है और जो बॉडी है वो कम्प्लीटली प्लास्टिक की बनी है, जो कि मेरे हिसाब से एक कंप्लीट डाउनसाइड है एक फ्लैगशिप फ़ोन के लिए, खास करके 2021 में। अगर हम सत्तर हज़ार रुपये दे रहे हैं एक फ्लैगशिप फ़ोन के लिए तो हमें डेफिनेटली एक मेटल बॉडी वाला फ़ोन मिलना चाहिए। वहीं अगर हम बात करें iPhone 12 की, तो apple का सबसे बड़ा यूएसपी यही रहा है कि apple कभी भी अपने आईफोन्स में प्लास्टिक का इस्तेमाल नहीं करते हैं। वो हमेशा यूज़ करते हैं ग्लास और एल्यूमिनियम उनके बेस मॉडल्स में, और जो प्रो मॉडल्स है उसमें यूज़ करते हैं ग्लास और स्टील।
अब कंपेयर करते हैं दोनों के डिस्प्लेस को। Samsung Galaxy S21 का जो डिस्प्ले है वो है 6.2 इंचेस का एमोलेड डिस्प्ले, जबकि iPhone 12 में हमें मिलता है 6.1 इंचेस का ओलेड डिस्प्ले। स्क्रीन रेजोल्यूशन की अगर मैं बात करूं तो S21 का जो रेजोल्यूशन है वो है 2400 इंटू टेन एटी और iPhone 12 का रेजोल्यूशन है 2532 बाई 1170। तो यहाँ पे जो स्क्रीन रेजोल्यूशन है वो iPhone 12 में काफ़ी ज़्यादा है। इनफैक्ट iPhone 12 का जो पिक्सल पर इंच है यानी कि PPI है वो भी ज़्यादा है S21 के Comparision में। iPhone 12 में आपको जो पिक्सल पर इंच मिलता है वो है 460 PPI, जबकि S21 का पिक्सल पर इंच है 421 PPI। वहीं अगर हम बात करें स्क्रीन ब्राइटनेस की तो S21 का जो ब्राइटनेस है वो है 1500 निट्स, जबकि iPhone 12 का स्क्रीन ब्राइटनेस है 1200 निट्स। तो यहाँ पे जो मामला है वो 19-20 है, लेकिन डिस्प्ले वाला पॉइंट मैं सैमसंग को देना चाहूँगा क्योंकि आईफोन्स में भी काफ़ी हद तक सैमसंग के डिस्प्लेज ही यूज़ होते हैं। अब बात करते हैं फ़ोन के इंटरनल्स के बारे में। S21 में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 888 और इसकी जो बैटरी कैपेसिटी है वो है 4000 mAh। यहाँ पे आपको मिलता है android 11 यानी कि वन UI और जो इंटरनल मेमोरी है वो है एट जी बी। वहीं अगर हम बात करें iPhone 12 की तो जो बैटरी कैपेसिटी है वो काफ़ी कम है S21 के Comparision में। यहाँ आपको मिलता है two eight one five M A H की बैटरी और जो रैम है वो भी फोर जी बी का रैम आपको मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे गेम थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो जाता है। यहाँ पे काम आता है apple का सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का इंटीग्रेशन, यानी कि iOS 14 और A14 bionic chip. इनका इंटीग्रेशन इतना अच्छा है कि कम बैटरी कैपेसिटी और कम रैम के बावजूद परफॉर्मेंस में आपको कभी भी लैग नज़र नहीं आएगा। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, यानी कि कैमरास पे। S21 में आपको मिलता है तीन रेयर कैमरास। एक है 12 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा जो कि f1.8 का है, दूसरा है 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और जो तीसरा कैमरा है वो है एक हाइब्रिड ऑप्टिक टेलीफोटो कैमरा जो कि 64 मेगापिक्सल का है। वहीं iPhone 12 में हमें देखने को मिलता है दो कैमरा का डिज़ाइन, एक है 12 मेगापिक्सल का wide angle camera f1.6 aperture के साथ और दूसरा है एक अल्ट्रा वाइड कैमरा जो कि 12 मेगापिक्सल का है। तो यहाँ पे पॉइंट मैं डेफिनेटली सैमसंग को देना चाहूँगा कि यहाँ पे एक और कैमरा उन्होंने ऐड किया है बैक में जो हमें देखने को मिलता है iPhone के प्रो मॉडल्स में। क्योंकि हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं कैमरा के बारे में, तो कंप्यूटेशनल फोटोग्राफी के बारे में बात करना बनता है। इसका मतलब ये है कि जो प्रोसेसर आपके स्मार्टफोन में है वो एडजस्ट करता है आपके इमेजेस को, जो एक्सपोजर है, कॉन्ट्रास्ट है, जो कलर्स हैं, उसको प्रोसेस करता है और वो कितनी अच्छी तरीके से करता है वो डिपेंड करता है प्रोसेसर और ऑपरेटिंग सिस्टम पे। तो यहाँ पे मैं apple को एक पॉइंट ज़रूर देना चाहूँगा क्योंकि जैसे कि मैंने पहले बताया iOS 14 और A14 bionic chip बहुत बढ़िया तरीके से काम करता है। तो जो कंप्यूटेशनल फोटोग्राफी है iPhone में वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है S21 के Comparision में। फ्रंट कैमरा की बात करूँ तो S21 में हमें मिलता है 10 मेगापिक्सल का f2.2 वाला कैमरा और iPhone 12 में हमें मिलता है 12 मेगापिक्सल का f2.2 camera. तो यहाँ पे जो iPhone 12 का फ्रंट कैमरा है वो थोड़ा सा बेटर है अगर हम कंपेयर करते हैं S21 के फ्रंट कैमरा से। ये दोनों phones IP68 water resistant हैं।
यानी कि अगर आप 6 मीटर पानी में इन फ़ोन्स को डाल देते हैं 30 मिनट्स तक, तब भी ये फ़ोन सेफ रहेंगे, ख़राब नहीं होंगे। बायोमेट्रिक्स और सिक्योरिटी की अगर मैं बात करूँ, S21 में हमें मिलता है एक फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस रिकग्निशन, जबकि आईफोन्स में हमें सिर्फ मिलता है फेस आईडी। ये दोनों फ़ोन्स 5G enabled हैं, लेकिन इंडियन यूज़र के पर्सपेक्टिव से ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इंडिया में फ़िलहाल 5G available नहीं है। पोर्ट्स की अगर मैं बात करूं तो S21 में हमें मिलता है USB-C का चार्जिंग पोर्ट और iPhone 12 में हमें मिलता है एक लाइटनिंग पोर्ट। और अगर मैं बात करूं बॉक्स की, तो आप जानते हैं कि iPhone 12 में चार्जिंग ब्रिक अवेलेबल नहीं है। सैमसंग भी इसी नक्शे कदम पे चल रहा है और नहीं देने वाला है चार्जिंग ब्रिक उसके नए S21 series में। तो घूम फिर के हम वहीं पे आ गए कि 21 लेना चाहिए या 12, S21 या iPhone 12। इसका आंसर इतना सिंपल नहीं है। अगर आप ऑलरेडी एक iPhone यूज़र हैं, यानी कि apple के इकोसिस्टम में हैं, तो आपके लिए नो ब्रेनर है, आपको iPhone 12 पे अपग्रेड ज़रूर करना चाहिए। लेकिन अगर आप android यूज़ कर रहे हैं और आप दूसरे android फ़ोन्स को यूज़ कर रहे हैं तो Samsung S21 एक अच्छा अपडेट आपके लिए हो सकता है। लेकिन अगर आप उन लोगों में से हैं जो निर्वाणा पा चुके हैं और आपको फ़र्क नहीं पड़ता है iOS, android, ये सारी दुनियादारी की बातों से आपको कोई लेना देना नहीं है, तो फिर भैया पैसा आपका है, आप लगाइए और बताइए कैसा है। तो यार क्या लेने वाले हो, S21 या iPhone 12? ये वीडियो कैसे लगा प्लीज़ बताना कमेंट्स में, इसको लाइक और शेयर कर देना, और अगर यहाँ पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और चाहते हो ऐसे वाले अपडेट सीखना चाहते हो टिप्स ट्रिक्स, तो आओ और ज्वाइन करो मेरे इंस्टाग्राम स्क्वाड को। इंस्टाग्राम आईडी है at the rate I M D Y pro. आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ, मैं आपसे मिलने आऊँगा अगले वीडियो में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए।